आप सिर्फ अपने घर में, परिवार में ही सिमट के रह गए हैं। आपका जीवन इतना अनमोल जीवन आपका सिर्फ बच्चों के लिए सिमट के रह गए। बच्चे तो सूकरा और कुकरा भी अपने बच्चों का पेट भर देते हैं। कि आप कोई बहुत बड़ा काम करके नहीं आ गए, आप पशुओं जैसा काम किए। तुम्हारे तो दो बच्चे होंगे, पशुओं को तो दर्जन दर्जन होते हैं। क्या ऐसा इतना बड़ा काम आपने कर लिया? ये कोई बहुत बड़ी योग्यता नहीं रही कि बच्चों को जन्म दे देना, बस उनको बड़ा कर देना और बस इतने में जिंदगी सिमट गई। अब तो मरघट की लकड़ियां इंतजार कर रही हैं। इससे भी कुछ बाहर चल करके आना चाहिए था और वो बहुत बड़ी गलती हो गई है। अभी भी बचा हुआ समय है, वो इस सत्कार्यों में खपा दिया जाए तो यह लोक और परलोक दोनों बन जाएंगे। अब थोड़ा घर से बाहर आ जाइए, बच्चों को भी बच्चे हो गए हैं और इतनी मोह की आंधी में आप ऐसे थपेड़े खा रहे हो, कनपटी सिक रही है। आपने कभी झांक देखी नहीं होगी। मैं गांव का जन्मा हुआ हूं, मुझे पता है कि मई और जेठ की झांक कैसे कनपटी में बिल्कुल महाराज सेक देती है, थपेड़े मारती है। और ये मोह की आंधी ऐसे ही कनपटी को ठोकने और पीटने में लगी हुई है। खूब गालियां खा रहे हैं, बच्चे सुनते नहीं हैं। बाहर के बच्चे तुम्हारी सेवा कर सकते हैं, लेकिन तुमने जिन्हें पैदा किया है वो तुम्हें प्रणाम करने को भी तैयार नहीं है। वो सेवा क्या करेंगे? वो छाती दिखाकर, हीकड़ी दिखा करके चले जाते हैं। कभी कभी तो ऐसा लगता है कि इन कुटिल औलाद का कर्जा आता था जिसको बस आप पूरा ही कर रहे हैं और कुछ भी नहीं है। जिनमें संस्कार नहीं है, बिल्कुल इतने ऐबी हैं, इतने ऐमाली हैं, इतने कुकर्मी हैं, इनकी शक्ल देखने से भी अब भय लगता है, डर लगता है। तुम्हारी आवाज़ पड़ोसी मान लेता है, दूसरे गांव के लोग मान लेते हैं, लेकिन जिनको तुमने पैदा किया है वो कभी तुम्हारी बात मानते नहीं हैं और अभी भी मोह के दलदल में फंसे हुए और तुम अपना जीवन समाप्त कर रहे हो इस औलाद के लिए जो तुम्हें एक करोड़ वर्ष तक इस धरती पर कभी द्वारा मनुष्य नहीं बनने देगी। मैं आग्रह पूर्वक निवेदन करूंगा, जीवन बिल्कुल नदी के बालू की तरह सिमट गया है, खिसक गया है। घर इनको संभालने दो। आप तीर्थों का बसेरा करो, संगति करो अच्छे लोगों की, महापुरुषों का संग करो। घर से अब ज़्यादा समय बाहर निकालो। जितना घर से बाहर रहोगे मोह की आंधी से उतना ही आप बचे रहोगे। ये मोह हमारे पुण्यों को क्षीण करता है। बाबा तुलसी ने तो ये कहा कि मोह बहुत बड़ी बीमारी है। वो कहते हैं मोह सकल व्याधिन, एक होती है आधी और एक होती है व्याधि।
एक होती है आधि और एक होती है व्याधि, ये दो रोग हैं। जो व्याधि है वो बाहर की बीमारी है, जो आधि है वो अंदर की बीमारी है, है? तो इन व्याधियों से बचने के लिए महापुरुष श्रेष्ठ जनों का संग करना पड़ेगा। भगवान की कथाएं सुनो, चरित्र सुनो, अच्छे लोगों का साथ करो। कोटिम तक्ताम हरिम स्मरेत, करोड़ कार्य करने से पहले भगवदीय कार्य करो। इसमें अंतिम श्वास तक इनको तुम प्रसन्न नहीं कर पाओगे, चाहे जितना करते रहना। बेटा यही कहेगा, पापा मटर गश्ती करते रहे, आपने हमें क्या किया? मेरे मित्र के पापा ने तो डेढ़ सौ बीघा जमीन खरीद दी अपने बच्चों के लिए, तुमने क्या किया? ये यही कहेंगे। इसलिए नेक काम करो। बेटियों को अच्छे घर में आपने पहुंचा दिया है, घर में बेटों को बहुएं आ गई हैं, बेटों को भी बेटे हो गए हैं। अब लोग तुम्हें कहते हैं बाबा। बाबा का अर्थ है अब बनो, अब बिगड़ो मत, अब चाशनी मत चाटो। हाँ, अब रसगुल्ला नहीं, अब तो खाली गुल्ले ही ठीक है। <laughs> रसगुल्ला तो बहुत खाए, अब रसगुल्ला नहीं, अब तो गुल्ला, खाली गुल्ला। <laughs> रसगुल्ला छोड़ो, बहुत रसगुल्ला खा लिए। ज्यादा रसगुल्ला के चक्कर में मत पड़ो, डायबिटीज हो जाएगी। ये मोह ही तो डायबिटीज है। जैसे डायबिटीज एक हजार बीमारियों को जन्म देती है, ये घर का मोह भी संपूर्ण दुर्गुणों को पैदा कर देता है। मोह कह दूं और डायबिटीज कह दूं, मधुमेह कह दूं, दोनों में बिल्कुल अंतर नहीं है, दोनों बिल्कुल एक ही है। इधर डायबिटीज है, उधर मोह है। तो ये रसगुल्ला खा करके डायबिटीज बहुत बढ़ती है। संसार के व्यसनों में, भोगों में तो यह बीमारी बहुत बढ़ जाएगी। तो रसगुल्ला डायबिटीज को बढ़ाएगा और खाली गुल्ला करेला जो नीरस है, ये गुल्ला क्या है? ये भगवान का भजन ही गुल्ला है। भगवान का भजन गुल्ला है जो मोह रूपी डायबिटीज को जड़ से खत्म कर देगा। इसलिए रसगुल्ला से अब गुल्ला, अब गुल्ला में आ जाओ।